तो दोस्तों नेक्स्ट फंक्चन भी फंक्चन चेंज कलर कलर यह चेंज कलर है function document.getElementById जो है वो है x ले लिया .style.color is equal to color script head यह paragraph ले लिया हमने और यहां को टेवल की width इतनी ले ली height भी अगर अगर automatically नहीं आ रही है तो आप यहां से height भी ले सकते हैं इसके बाद यहां पर इस तरह से height लिखना है फिर यहां पर यह जो अलग-अलग तरह के color चाहिए भूले लिए फिर form input type is equal to x xy यह वाला type is equal to text value is equal to mouse over click size उसका 20 रख दिया अब यह जो type करेंगे पहले हम क्या करेंगे कर रहे थे बॉक्स का color चेंज हो रहा था अब text का होगा क्योंकि text दे रखा है यह पर यह देखो है रहा red हो गया देखो text यह लिखा हुआ red यह blue हो गया और यह green तो इस तरह से color change कर सकते है